बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा लेक्चर exercise 6.6 math क्लास 9 के मुतलिक है। Question नंबर 3 का सेकंड पार्ट हम सॉल्व करेंगे। सेम उसी प्रोसीजर से ये वाला क्वेश्चन भी सॉल्व होगा, कोई नई चीज़ में बिल्कुल नहीं है। तो वही पुराना स्टेप्स है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारे पास पहली वैल्यू है इसको सॉल्व करेंगे। हमारे पास क्या है, x की पावर 4। हम क्या करेंगे, इसको डिफरेंट शेप में लिखेंगे, x की पावर 2 और ऊपर 2, सिर्फ हमने शेप चेंज किया इसका। आगे देखें, x की पावर 2 और 2 इसके ऊपर हमने ये लगा दिया स्क्वायर रूट, ये इसके साथ कैंसिल हो गया। हमारे पास क्या बचा, x की पावर 2। अब इस वैल्यू से हमने इस तमाम को डिवाइड करवाना है। हमारे पास क्या है, x की पावर 4 माइनस सिक्स एक्स की power cube plus thirteen x square minus twelve x, sorry ये प्लस है, प्लस एच हमारे पास ये है। अब इसको हम क्या करवाएंगे, डिवाइड करवाएंगे। किससे डिवाइड करवाएंगे, जो हमने अभी सॉल्व किया था। क्या है हमारे पास, x की पावर स्क्वायर। अब यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू लिखे जो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाए, x की पावर 4 आ जाए। तो x2 पहले से है, x2 और हम लिख देंगे। हमारे पास x2 और x2 क्या हो जाएगा, x की पावर 4। अब क्या होगा, कैंसिल, सॉरी साइन चेंज करेंगे हम, ये पॉजिटिव है इसको हम नेगेटिव कर देंगे। अब जो पॉजिटिव और नेगेटिव है ये आपस में कैंसिल हो गए, बकाया जितने भी हैं इनको सेम एज इट इज़ हम नीचे ले आएंगे। हमारे पास क्या बन रहा है, माइनस सिक्स एक्स का क्यूब प्लस थर्टीन एक्स का square minus twelve x plus h हमारे पास इस फॉर्म में है। अब सेकंड स्टेप में मैंने आपको क्या बताया था, जो पहला ये वाला कोएफिशिएंट होगा, वेरिएबल नहीं, वेरिएबल मतलब ए बी सी जो हमारे पास अल्फ़ाबेट्स आते हैं, वेरिएबल नहीं कोएफिशिएंट जो नंबर होंगे उसको हमने क्या करना है, डबल। याद रखें मल्टीप्लाई नहीं डबल। अब यहाँ पर mathematics में कुछ ना लिखा गया हो उसका मतलब क्या होता है, 1। तो यहाँ पर 1 है, 1 का डबल क्या होगा, 2, टू एक्स का स्क्वायर। इसको हम डबल नहीं करेंगे, जो कोएफिशिएंट होगा उसको हम डबल करेंगे। अब हमने इसको डबल किया। अब यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू लिखे जो 2 के साथ मल्टीप्लाई हो जाए, सिक्स एक्स का क्यूब आ जाए, तो 2 3 ज़ार। अब यहाँ पर जो भी साइन होगा ऊपर वही हम साइन लगाएंगे, ठीक है। ये कंफ्यूजन आपकी ख़त्म करता हूँ। यहाँ पर जो साइन होगा ऊपर भी वही साइन लगाएंगे। ये माइनस मैंने लगाया थ्री एक्स। अब जो हमने रकम ऊपर लिखी वो हम नीचे भी लिखेंगे, ठीक है। ये इसका तरीक़ेकार है। अब मल्टीप्लिकेशन करते हैं, plus minus minus two three ज़ार सिक्स एक्स का स्क्वायर और एक एक्स, एक्स का क्यूब हुआ। आगे चलते हैं, माइनस माइनस क्या हो जाते हैं, प्लस।
थ्री थ्री ज़ार नाइन, एक्स और एक्स, एक्स का स्क्वायर। अब क्या करेंगे, साइन चेंज करेंगे, ये नेगेटिव है पॉजिटिव, ये पॉजिटिव है नेगेटिव बन जाएगा, बकाया इसको हम नीचे सेम एज इट इज उतार देंगे। अब क्या हो गया, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए, थर्टीन में से नाइन गए, हमारे पास क्या बचा, फोर एक्स का square minus twelve x plus h, हमारे पास इस फॉर्म में आया। अब सेकंड में हम क्या करेंगे, देखें third step, sorry two x का स्क्वायर माइनस, अब थर्ड स्टेप में जो सेकंड हमारे पास कोफिशिएंट होगा इसको डबल करेंगे। यहाँ पर हमने पहले कोफिशिएंट को डबल किया था, थर्ड स्टेप में सेकंड कोफिशिएंट को क्या करेंगे, डबल। थ्री का डबल क्या होता है, सिक्स, याद रखिए मल्टीप्लाई नहीं डबल। अब यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू लिखिए जो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाए, फोर एक्स का स्क्वायर आ जाए, तो टू एक्स पहले से मौजूद हैं, प्लस टू लिखेंगे। अब जो रकम हमने ऊपर लिखी वो हम नीचे भी लिखेंगे, प्लस और प्लस प्लस होते हैं, टू टू ज़ार फोर और एक्स का स्क्वायर। आगे चलते हैं, minus plus minus, six two ज़ार ट्वेल्व और एक्स। आगे चलते हैं, प्लस और plus plus, two two ज़ार फोर, फोर सिंगल हम अलग से लिखेंगे क्योंकि हमारे पास मौजूद नहीं है। अब साइन चेंज करेंगे, ये पॉजिटिव है नेगेटिव, ये नेगेटिव है पॉजिटिव, ये भी नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है, हमारे पास इस फॉर्म में आया। आगे सॉल्व करते हैं। अब जो पॉजिटिव और नेगेटिव है दोनों आपस में कैंसिल, पॉजिटिव और नेगेटिव आपस में कैंसिल, हमारे पास क्या बचा, एच माइनस फोर, हमारे पास ये बचा। अब हम क्या करेंगे, बकाया जो क्वेश्चन है इसको मैं यहाँ पे सॉल्व करता हूँ। यहाँ पर हम लिखेंगे for complete, for complete square remainder must be zero. अब क्या लिखा हमने, इसको हम लिखते हैं, हमने लिखा है फॉर कंप्लीट स्क्वायर रिमाइंडर, ये जो बकायाजात, रिमाइंडर बकायाजात जो बच जाता है वो किसके इक्वल होगा, ज़ीरो के इक्वल होगा। यहाँ पर हम लिखेंगे h minus four is equal to zero. जो हमने इंग्लिश में लिखा इसको हमने करके दिखाया। फॉर कंप्लीट स्क्वायर रिमाइंडर जो हमारे पास बकायाजात है किसके बराबर होगा, ज़ीरो के इक्वल होगा। अब फोर इसके साथ क्या हो रहा है, माइनस, जब इज इक्वल टू के इस तरफ हो जाएगा क्या हो जाएगा, plus, four is equal to plus, तो ये हमारा एच का आंसर आ गया। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सेकंड पार्ट भी कंप्लीट हुआ।